नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं Chennai to Andaman Nicobar island submarine cable system. तो जो Chennai है वो तमिलनाडु की एक कैपिटल है तथा ये एक भारत के एक सबसे टेक्नोलॉजी के रूप में एक विकसित शहरों में माना जाता है। तो इस प्रोजेक्ट के एम ये है कि एक submarine cable बिछाया जाएगा जो कि अंडर वाटर अंडर सी जो समुद्र की जो ज़मीनी सतह है वहाँ से छुआते हुए वो फिर Andaman and Nicobar island तक जाएगा। फिर जो Andaman and Nicobar island में जो स्टेशन होगा, डेटा स्टेशन, वहाँ से फिर ये आगे जो अलग अलग Andaman and Nicobar के छोटे छोटे आइलैंड है, ऐसे आठ मेन आइलैंड्स को इससे कनेक्ट किया जाएगा। तो उसमें एक है Rangat आइलैंड, फिर Long Island, Port Blair, Havelock Island, Little Andaman, Car Nicobar, Kamorta और Great Nicobar. तो Port Blair जो है वो Andaman and Nicobar island की कैपिटल है। इसके अलावा Andaman and Nicobar में एक टेन डिग्री चैनल फ्लो होता है जो कि अंडमान ग्रुप ऑफ आइलैंड्स और निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को सेपरेट करता है। ये जो टेन डिग्री चैनल है ये इसके जो लैटिट्यूड है उसके नाम पर पड़ा है। यहाँ से टेन डिग्री की जो लैटिट्यूड है वो पास होती है। फिर इसके अलावा Andaman and Nicobar island के अभी वर्तमान में जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है एडमिरल डी के जोशी। तो ये प्रोजेक्ट का ये एम है कि एक बेटर connectivity बने Chennai और Port Blair जो कि कैपिटल है अंडमान की और Chennai कैपिटल है तमिलनाडु की। तो हमने पहले देख लिए थे सात आइलैंड्स। फिर ये जो प्रोजेक्ट है इसका फंड हो रहा है Universal Service Obligation Fund के द्वारा, जो कि Ministry of Communication के द्वारा लागू किया गया था। और वर्तमान में भारत के Communication मिनिस्टर है रविशंकर प्रसाद। फिर Submarine Communication cable क्या होता है? तो ये बेसिकली एक केबल होता है जो कि सी बेड, सी बेड का मतलब है समुद्र का जो तल है जहाँ ज़मीनी सतह होती है वहाँ से होते हुए वो केबल जाएगा। और जो land-based स्टेशन है, मतलब Chennai का जो land-based स्टेशन है जहाँ से डाटा एवं submarine cable जो यहाँ से निकलेगी, फिर अंडमान आइलैंड में जो स्टेशन होगा वो इन दोनों को कनेक्ट करेगा। तो इसके थ्रू optical fibre connectivity मिलेगी।
तो कम्युनिकेशन जो केबल है, फाइबर, optical fibre का एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि जो सैटेलाइट है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन जैसे मोबाइल इंटरनेट हो गया या फिर अन्य सैटेलाइट के जो प्रकार है, उन सबसे जो ये कम्युनिकेशन केबल का जो सिस्टम है, ये उन सबसे ज़्यादा एफिशिएंट होता है और ज़्यादा भरोसेमंद होता है, क्योंकि इसमें एटमॉस्फेयर का इंटरफेरेंस नहीं रहता। इसके अलावा ये ज़्यादा कैपेसिटी में डाटा ट्रांसफ़र कर सकता है। तो ये इस, इनके फ़ायदे को देखते हुए optical fibre को प्रीफर किया जाता है। तो इसी तरीके का एक और प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है जो कि Kochi, Chennai, ये सॉरी केरला में आता है Kochi और Lakshadweep आइलैंड से कनेक्ट करेगा। तो ये जो भारत है उसमें नीचे में जो वेस्ट एरिया है यहाँ आता है Kochi, फिर इस इधर अगर हम जाएंगे तो यहाँ पड़ेगा Lakshadweep आइलैंड। तो Lakshadweep से भी इसी तरीके का, जैसे Chennai से अंडमान में connectivity है, उसी तरीके का यहाँ भी एक प्लान अप्रूव किया गया है। इसे भी अपन Universal से Service Obligation Fund के द्वारा कनेक्ट करेंगे। और जो प्रोजेक्ट है उसका ये एम रहेगा कि Lakshadweep आइलैंड के ग्यारह द्वीपों को इसके थ्रू आगे कनेक्ट किया जाएगा। तो Lakshadweep भी एक union territory है, केंद्र शासित प्रदेश, और इसके फिलहाल एडमिनिस्ट्रेटर है डी के सॉरी प्रफ, श्री प्रफुल्ल पटेल। और इसके अलावा जो केंद्र शासित राज्य रहते हैं या दो तरीके के जो उच्च पद रहती है वो होती है। एक बोला जाता है एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेटर और दूसरे होते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी। तो तीन केंद्र शासित प्रदेशों में एडमिनिस्ट्रेटर है, एक है Lakshadweep, दूसरा है दादर एंड नगर हवेली एवं दमन एंड दीव, जिसे मिला के एक ही वो राज केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। दमन एंड दीव और दादर एंड नगर हवेली को मिला के अब एक ही union territory बनाई गई है, प्लस दादर एंड नगर। और तीसरा है चंडीगढ़। तो इन तीन union territories में एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट होती है। जबकि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है ये कहाँ कहाँ होते हैं? एक होता है दिल्ली में, एक होता है अपने पौंडीचेरी में, और तीसरा होता है Andaman and Nicobar island में।
तो हाल ही में किरण बेदी, जो कि पौंडीचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर होती थी, वो वहाँ उन्होंने वो पद को त्याग दिया है। और दिल्ली के अभी लेफ्टिनेंट गवर्नर फ़िलहाल बहुत चर्चा में है, क्योंकि एक नया लॉ पारित किया गया जिसके थ्रू जो वहाँ के राज्य की सरकार है मतलब आम आदमी पार्टी, उसकी पावर को और कम करके वहाँ जो लेफ्टिनेंट गवर्नर उसकी पावर को और ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है। तो उस लॉ के बारे में भी आगे चर्चा करेंगे। आ, तो जो अपन Submarine Communication cable पढ़ रहे थे तो इन सब की फंडिंग हमने देखी कि Universal Service Obligation cable के थ्रू होती है। तो आइए जानते हैं ये Universal Service Obligation Fund क्या होता है। ये बेसिकली एक फंड है जो कि ये इंश्योर करता है कि जितने भी यूनिवर्सल सर्विसेज है यहाँ मेनली बात की जा रही है कम्युनिकेशन की। कम्युनिकेशन की जो सर्विस है उसे एक यूनिवर्सल सर्विस माना जा रहा है तथा एक ये हर किसी को ग्रामीण के क्षेत्रों में तथा दूर दराज के क्षेत्रों में, बीहड़ इलाकों, हर जगह एक एफिशिएंट तरीके से कम दामों में हर किसी के पास ये कम्युनिकेशन की सर्विस अवेलेबल हो, इंफॉर्मेशन एवं कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की सर्विस अवेलेबल हो, इसके लिए बनाया गया Universal Service Obligation Fund. तो यह बेसिकली पाँच परसेंट का एक लेवाई होता है जो कि काटा जाता है यूनिवर्सल सर्विसेज पे। मतलब जितने भी टेलीकॉम ऑपरेटर्स रहते हैं उन्हें पाँच परसेंट लेवाई देना होता है जो कि जमा होता है Universal Service Obligation Fund में। लेकिन जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर है जैसे एयरटेल हो गया, जियो एवं अन्य टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर, इनकी मांग है कि इन्हें इस फंड को घटा के तीन परसेंट कर दिया जाए। अब ये जो यू एस ओ एफ है इसे वर्ष 2002 में लागू किया गया डिपार्टमेंट ऑफ telecommunication के द्वारा तथा ये एक नॉन लैप्सेबल फंड होता है, अर्थात कि जो जो लैप्सेबल फंड होते हैं वो क्या होते हैं, एक टारगेटेड फाइनेंशियल ईयर के लिए होते हैं। जब वो फाइनेंशियल ईयर ख़त्म हो जाता है वो फंड लैप्स हो जाते हैं। लेकिन ये एक नॉन लैप्सेबल है, मतलब कि फाइनेंशियल ईयर में अगर हम वो फंड उपयोग नहीं करते तो भी उसे हम अगले वर्ष या फिर गत वर्षों में उसका उपयोग प्रयोग किया जा सकता है। तो ये जो Universal Service Obligation का फंड है ये सबसे पहले आया था कि ये इंडियन टेलीग्राफ अमेंडमेंट एक्ट 2003 में। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।